सो welcome to वाले ऑप्शन। और यार आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग उन पांच यूनिवर्सिटी के बारे में जिसके बारे में सबको डाउट होता है और सब लोग पूछते हैं भाई इन यूनिवर्सिटीज़ के अंदर मुझे एडमिशन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो इस वीडियो के अंदर मैं उन पांचों कॉलेजेस के बारे में बताऊंगा कि इन पांच कॉलेज की आपकी प्लेसमेंट कैसे आती है, फीस कितनी है, जो एक्चुअल चीज़ें होती है ना, मैं वो सारी डिटेल आपको बताने वाला हूँ। इवन स्कॉलरशिप बताऊंगा कि अगर आप चलो बच्चे तो एडमिशन ले रहे हो उसमें स्कॉलरशिप भी मिलती है कुछ बच्चों को, तो स्कॉलरशिप का क्राइटेरिया क्या है, तो मैं वो क्राइटेरिया भी बता दूंगा कि स्कॉलरशिप कितने मार्क्स पे आपको मिलते हैं। साथ ही साथ मैं इसमें बताऊंगा कि कितने बच्चे पढ़ते हैं अभी कॉलेज के अंदर, कितने बच्चे होंगे इन पांच यूनिवर्सिटीज़ के बारे में। इनके बारे में देखो यार, मुझे भी काफ़ी सारे बच्चे क्राउड पूछते हैं, जो मोस्टली बच्चे पूछते हैं ना उसमें से सेवेंटी टू एट्टी परसेंट बच्चे इन्हीं पांच के बारे में पूछ रहे होते हैं। जितने भी डाउट्स आते हैं ना सेवेंटी टू एट्टी परसेंट यही डाउट आते हैं, क्योंकि ये ट्वेल्थ के बेसिस पे भी एडमिशन ले लेते हैं और आपके JEE Mains के मार्क्स के बेसिस पे भी एडमिशन ले रहे होते हैं सारे कॉलेजेस यूनिवर्सिटी जो हमारे पाँचों। तो उन पांचों, इसलिए मैं इन पांचों के ऊपर स्पेसिफिकली डेडिकेटेड वीडियो बना रहा हूँ ताकि इसके बारे में डिटेल वीडियो बन जाए, क्योंकि क्या ना एक ही कमेंट बार बार आपको रिप्लाई करने में अजीब सा लगता है, इसलिए मैं इन पांचों को कवर कर रहा हूँ इस वीडियो के अंदर। और इन सबकी अभी डेट है एडमिशन की, चाहे तो आपको अप्लाई करना होगा तो अप्लाई कर देना। बाकी इस वीडियो के बाद आपको रिव्यू पता चल जाएगा, तो लेने की सोच रहे हो या नहीं सोच रहे हो, इस वीडियो के मैं एंड तक आपको पता चल जाएगा कि लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो मेन चीज़ इसका क्राउड है, लोग क्राउड नहीं बताते, तो मैं आपको क्राउड भी बता दूंगा कि कितने बच्चे भी फिलहाल इस कॉलेज के अंदर है। तो चीज़ सुन के शायद हैरानी होगी, जो भी हो। चलो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पांचों कॉलेज को कॉल करते हैं। एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ, मैंने इसमें हॉस्टल फीस नहीं बताई है। हॉस्टल फीस क्या होता है ना कि हर एक की सेम होती है ऑलमोस्ट, किसी में एट्टी फाइव थाउजेंड होगी फीस, किसी में वन लाख होगी, किसी में वन लाख टेन थाउजेंड होगी। जैसे जैसे आपको फीस दिख के पता चल जाएगा कि इस कॉलेज की फीस ज़्यादा है तो उसकी हॉस्टल फीस भी हल्की ज़्यादा होगी। तो मैं इसमें हॉस्टल फी नहीं बता रहा, बाकी आपको कॉलेज फी पता चलेगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पता चल जाएंगे और उन पांचों कॉलेज के बारे में आपको डिटेल में पता चल जाएगा कि फीस क्या होता है, प्लेसमेंट स्टैटिस्टिक्स कितने हैं। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यार फर्स्ट नंबर के कॉलेज की बात करते हैं। फर्स्ट नंबर का कॉलेज है UPES Dehradun. UPES Dehradun की बात की जाए तो इसकी फीस यार आपकी 4.2 लाख के आसपास इसकी फीस होगी कॉलेज की, एक साल की फीस। मगर इसका एवरेज पैकेज आपको अच्छा मिल जाता है। इसका एवरेज पैकेज जो मिल रहा है आपको 5.25 लाख का मिल रहा है ये। तो इन पांचों यूनिवर्सिटी में अभी तक का यही पांच, यही सबसे ज़्यादा इसमें मिल रहा है आपको एवरेज पैकेज। और हाईएस्ट प्लेसमेंट भी आपको 45 लाख की मिलेगी। बस आपके प्रॉब्लम क्या है, फीस। फीस इसकी हल्की जाता है, आपको 4.2 लाख है, तो आप अफोर्ड कर सकते हो तभी इस कॉलेज के अंदर एडमिशन लेना, वरना ये नहीं कि भैया एजुकेशन लोन लेके ले लूँ, ऐसा मत करना। अगर अफोर्ड कर सकते हो तभी लेना इसके अंदर। बाकी इसके अंदर आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है, अगर आपको फीस अफोर्ड नहीं कर पाए तो कुछ स्कॉलरशिप अवेलेबल है। 90% से ऊपर अगर आपके ट्वेल्थ में मार्क्स आए तो 85% आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है पूरे कॉलेज की फीस के अंदर। और 85% के अंदर आती है तो 75% होती है, और 80% होता है वो 70 आपको 50% आपको इसके अंदर स्कॉलरशिप मिल जाएगा ट्वेल्थ के मार्क्स है ये। अच्छा, ये जो स्कॉलरशिप मिलती है ना ट्यूशन फी पे मिलती है। ट्यूशन फी क्या होता है, आपकी जितनी फीस है 4.2 लाख है तो इसका अप्रॉक्सीमेटली जो ट्यूशन फी होगा ना वो 3.8 टू 3.9 लाख होगा। मतलब 10% के अलावा जो भी होता है ना आपको 90% आपको ट्यूशन फी अकेला कवर करता है, तो इसी के अंदर आपको 85% फी मिल जाएगा। अगर आपके 90% से ऊपर है ट्वेल्थ क्लास में और 85 से ऊपर है तो 75%, और 80% से ऊपर है तो 50%। और गर्ल्स के लिए एक्स्ट्रा कुछ स्कॉलरशिप का है वो देख लेना, गर्ल्स स्टूडेंट जो भी हो।
फिर जेई की बात करें, अगर JEE Mains में आपकी 85 परसेंटाइल किसी भी अटैम्प्ट में 85 से ऊपर आए परसेंटाइल तो 75 परसेंट मिलेगा। ओवरऑल परसेंटाइल की बात हो रही है, जेई की बात करूँगा ना, ओवरऑल पीसीएम की मिला के बोलूँगा, ठीक है। 90 टू 95 परसेंटाइल के ऊपर आ रहा है तो आपको इसके अंदर 85 परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगी, और 95 के ऊपर आ रहा है तो 100 परसेंट स्कॉलरशिप मिलेगी। मगर 95 वाले बच्चे इसमें मत जाना, आपको काफ़ी अच्छे कॉलेज मिल जाएंगे, गवर्नमेंट कॉलेज मिलेंगे तो उसमें आके एडमिशन लेना, इन सब में मत पढ़ना, ठीक है। बाकी इसकी यार आपको एवरेज पैकेज मैंने आपको बता दिया 5.25 लाख का है। ओवरऑल कॉलेज सही है, ये अच्छा है कॉलेज, बस फीस काफ़ी महंगी है इसकी। अगर आपको फीस इसके अंदर कम मिले, आपको अपना अफोर्ड कर सकते हो तब आप ले सकते हो, स्कॉलरशिप मिल रही है तब आप सोच सकते हो उसको लेने का। और यार एक चीज़ और, इसके अंदर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं इसके अंदर UPES Dehradun के अंदर, तो 15,000 स्टूडेंट है टोटल जो कॉलेज के अंदर है ना, ओवरऑल 15,000 के आसपास के अंदर स्टूडेंट अभी पढ़ रहे हैं। इसके अंदर सब कुछ जो क्राउड है उसका ओवरऑल जो भी फैकल्टी वगैरह मिला के। अब Satyabhama University की बात करते हैं, सेकंड नंबर का कॉलेज है हमारा Satyabhama University. ये वो बच्चे जानते हैं जो साउथ के कॉलेजेस देख रहे हैं ना, तो उन्होंने Satyabhama University का नाम सुना होगा, क्योंकि ये साउथ के अंदर एक कॉलेज है, बाकी सारे नॉर्थ के अंदर है। मेन Satyabhama University हमारा तमिलनाडु वो चेन्नई के अंदर टॉप कॉलेज में माना जाता है। इवन इसकी रैंकिंग भी काफ़ी अच्छी दी है। अच्छा, इन पांचों कॉलेज की रैंकिंग काफ़ी अच्छी मिलेगी, क्योंकि जो यूनिवर्सिटी के क्या होता है ना, कैंपस एरिया वगैरह फैसिलिटीज़ अच्छे मिल जाते हैं, तो इसलिए आपको रैंकिंग इनकी एनआरएफ रैंकिंग अच्छी मिल जाती है इन सबकी। तो सत्यभामा भी शायद 49 या 48 ऐसी मिलती है इसको, हर साल की रैंकिंग होती है इन सबकी, तो वैसे आपको मिलेगी। मगर उसको रैंकिंग को आप ज़्यादा फोकस मत करना, ये रैंकिंग आपको मिलती है ठीक है, काफ़ी सारे पैरामीटर देखते हैं, मगर रैंकिंग पे फोकस ना करके इसके स्टैट्स पे फोकस करो तो ज़्यादा अच्छा है। तो सत्यभामा यार आपके तमिलनाडु में one of the top college है, आपके इवन साउथ के अंदर भी काफ़ी मतलब माना जाता है कि कॉलेज ठीक ठाक है ये सत्यभामा। तो इसके अंदर भी यार आपकी जो फीस होती है ना वो 2.5 लाख इसकी एक साल की फ़ीस है, और जो इसका उसके अलावा फीस के अलावा बात करें second year third year fourth year की कितनी होती है, तो 2.25 लाख के आसपास इसकी फ़ीस होगी। और इसका एवरेज पैकेज की बात की जाए तो एवरेज पैकेज यार इसका सीएससी का 5 टू 5.5 लाख के आसपास का है, और ईसी का 4.5 लाख के आसपास का इसकी फ़ीस है हमारे Satyabhama University की। तो Satyabhama University का यार देखो एक चीज़ तो ये है कि अभी CSIT शायद उसमें एडमिशन फुल हो चुके हैं, जो है ईसी वगैरह में मिल रहा होगा। हाँ, AIML के अंदर जो स्पेशलाइजेशन देख रहे हैं ना हमारे, वो सत्यभामा के अंदर फीस महंगी होती है उधर, और अप्रॉक्सीमेटली आपकी फीस थ्री लाख 3.5 लाख के आसपास की फ़ीस होती है जो Satyabhama University की फ़ीस है स्पेशलाइजेशन के लिए। तो अगर CSIT शायद फिल हो चुका है इसके अंदर, स्पेशलाइजेशन में भी फिल हो गया, तो मे बी मैनेजमेंट कोटा के थ्रू आप जा सकते हो, कॉलेज के अंदर कांटेक्ट करना है तो उसमें कांटेक्ट कर सकते हो, वरना नीचे डिस्क्रिप्शन में एक मैंने वो व्हाट्सअप नंबर दे दिया है, आप चाहे तो स्पॉन्सर को आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, वो आपको एडमिशन काफ़ी कम प्राइस के अंदर आपको दिलवा देगा, minimum to minimum donation amount में आपका एडमिशन हो जाएगा उसके अंदर, और ऊपर से स्कॉलरशिप भी दिलवा सकता है आपको वहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद यार बात करते हैं इसके अंदर नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने, तो यार इसकी नंबर ऑफ स्टूडेंट है 17,000, तो टोटल स्टूडेंट बढ़ते हैं इसमें आपको 17,000 के आसपास में स्टूडेंट्स है।
अच्छा यार, मैं इन सब कॉलेज के ना फॉर्म की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको अप्लाई करना हो तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो, वरना कॉलेज की वेबसाइट आपको पता ही है, कॉलेज सारे नामी कॉलेज है तो आप वहाँ पे भी यूनिवर्सिटी में जाके अप्लाई कर सकते हो डायरेक्टली वेबसाइट पे। बाकी यार जो भी मैं आपको डाटा दे रहा हूँ उसको सोच समझ के एनालाइज करके ही एडमिशन लेना कॉलेज में अगर ले रहे हो तो। फिर यार थर्ड नंबर के कॉलेज की बात करते हैं हमारा chitkara university. इसकी फ़ीस आपको हल्की कम मिलेगी, इसकी फ़ीस है 1.4 लाख के आसपास की फ़ीस है हमारी। और उन्होंने कुछ फॉरेन यूनिवर्सिटी का कोलेब्रेशन कर रखा है सीएससी और मैकाट्रॉनिक्स वाले स्टूडेंट्स के लिए। तो इसके अंदर जितना मुझे पता है अभी chitkara university में फिलहाल अभी कल परसों किसी स्टूडेंट ने बताया था कि सी एस I T शायद फिल हो चुकी है इसके अंदर, तो शायद वो कॉलेज के अंदर ब्रांच मिल रही है नहीं मिल रही, कॉन्टैक्ट करके देख लेना, जितना मुझे पता है फिल हो चुका है। बाकी इस कॉलेज की अगर डाटा की बात की जाए तो इसकी फीस मैंने आपको बता दी है 1.4 लाख है। कॉलेज का एवरेज पैकेज भी ना हमारा 4 लाख के आसपास का है और हाईएस्ट पैकेज 36 लाख का है इस कॉलेज का। और नंबर ऑफ स्टूडेंट की बात की जाए तो इसके अंदर अप्रॉक्सीमेटली 35,000 के आसपास का क्राउड है कॉलेज के अंदर। जो क्राउड है ना 35,000 स्टूडेंट्स का क्राउड है, मतलब इतने सारे स्टूडेंट्स है। और कैंपस एरिया भी आपका 60-70 एकर्स के अराउंड का इसका था, जो मैंने डाटा लास्ट मतलब देखा था। तो, तो अपने फिफ्थ कॉलेज की बात करते हुए LPU, lovely professional university. तो LPU की बात करें यार, LPU वो कॉलेज है जिसमें अगर आपको मेन फोकस आपका स्पोर्ट्स के अंदर है या पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में, तब LPU में एडमिशन लेने की सोच सकते हो। प्लेसमेंट का है तो मैं वही बोलूँगा LPU और Chandigarh University को हल्का सोच समझ के लेना इसमें प्लेसमेंट का अगर आपका मेन फोकस है तो, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है ना, दोनों कॉलेज के आप स्टैटिस्टिक जाके देखो आपको मास रिक्रूटर काफ़ी ज़्यादा मिलेगी, बाकी में भी मिलेगी, मगर यहाँ पे परसेंटेज ऑफ मास रिक्रूटर बाकी कॉलेज के मुकाबले हल्का ज़्यादा रहता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। बाकी ये पर्सनैलिटी डेवलपमेंट दोनों कॉलेज में आपके काफ़ी अच्छे होगा। स्पोर्ट्स के लिए LPU काफ़ी ज़्यादा अच्छा है स्पोर्ट्स के लिए। इवन आपने विराट कोहली का आपने ट्वीट देखा ही होगा LPU वाला, ठीक है। बाकी यार वही है, प्लेसमेंट में फोकस करना है तो फिर दूसरे कॉलेज में JEE Mains वगैरह पे मेन फोकस रखते हैं, उससे थ्रू एडमिशन होता है। बाकी अब इसकी बात कर लेते हैं फीस वगैरह की। तो फीस हमारी 2.25 लाख की इसकी एक साल की फीस है कॉलेज की, और इसके अंदर स्कॉलरशिप भी मिल जाता है आपको। स्कॉलरशिप क्या मिलेगा, अगर 95 परसेंटेज से ऊपर है तो ट्वेल्थ के अंदर आपको आराम से ट्वेल्थ और जेई के अंदर किसी में भी है तो 25% स्कॉलरशिप मिलेगी। वही फिर से बोल रहा हूँ, जेई में अगर आपके इतने अच्छी परसेंटाइल है तो गवर्नमेंट कॉलेज की ओर जाओ, काफ़ी सारे अलग अलग काउंसलिंग होती है। मैं वीडियो मैंने बना रखी थी एक, जिसके अंदर हर कॉलेज के बारे में बता रखा है कि हर स्टेट मतलब जेई के थ्रू कितनी काउंसलिंग होती है, तो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करो। अभी स्टार्ट हुई है डेट, तो आराम से आपको एडमिशन मिल जाएगा। इसके अंदर आपको जैक चंडीगढ़ जैसे कॉलेजेस में, अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन मिल जाएगा गवर्नमेंट कॉलेजेस के अंदर, जहाँ आपकी नाइन्टी परसेंटाइल के ऊपर है तो आपको आराम से वहाँ पर एडमिशन मिल जाता है। बाकी यार इसमें अब बात करते हैं इसकी, जब कर रहे हैं LPU की तो LPU की बात कर लेते हैं। तो 95 के ऊपर का बता दिया मैंने, 90 टू 95% के अंदर आ रहा है तो आपको 20% स्कॉलरशिप मिलेगा, और 85 से 90 के बीच में आ रहा है तो 15% का स्कॉलरशिप है। बाकी नंबर ऑफ स्टूडेंट की बात की जाए तो इसमें भी यार स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा है, 31,000 स्टूडेंट है इस कॉलेज के अंदर। और मतलब मेजोरिटी ऑफ क्राउड जो है ना हमारा Chandigarh University और इसके अंदर LPU के अंदर, वो मेन हमारा बीटेक सीएससी का है, तो सीएससी के स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा है। इवन Chandigarh University में भी आपको काफ़ी ज़्यादा इसमें मिलते हैं। बाकी पांचों कॉलेज मैंने आपको बता दिया। देखो मैं आपको ये नहीं बोलूँगा डायरेक्टली कि आपको कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, मैंने आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट बता दिया जिससे आपको एक आइडिया लग सकता है स्टूडेंट्स का। बाकी मैंने आपको एवरेज पैकेज, फीस वगैरह सब कुछ बता दी कॉलेज के अंदर। अब आपकी कॉल है कि यार इन कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। मैं डायरेक्टली कभी नहीं बताता कि किसी कॉलेज में एडमिशन लो या ना लो, मैंने आपको डाटा बता दिया। अब जिस बच्चे को लग रहा है कि हाँ ठीक है मेरे हिसाब से ये कॉलेजेस मेरे में ये वो मतलब सही बैठता है तो उसमें एडमिशन ले सकते हो, अगर नहीं होगा तो मत लेना। बाकी मैंने हर एक के फॉर्म के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए, जैसे मैं हर वीडियो में देता हूँ वैसे इसमें भी मिल गया आपको, तो आप वहाँ पर जाके अप्लाई कर सकते हो। बाकी और यार और कुछ डाउट हो ना तो कमेंट करके बता देना। तो इन पांच कॉलेज के बारे में कब सबसे ज़्यादा कमेंट आया था मुझे, तो इसलिए इन पांचों के ऊपर मैंने स्पेसिफिक वीडियो बना दिया। वैसे भी सबसे ज़्यादा ये लोग क्वेरी करते हैं नहीं पांच कॉलेज के रिगार्डिंग होता है कि इसमें एडमिशन मिल रहा है मुझे या मैं इसमें एडमिशन लेने की सोचूं या सोचूं, तो इन पांचों के बारे में बताते हैं। अब आप सोच सकते हो कि लेना है नहीं लेना, वो आपकी कॉल है, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन में ऑल दबा देना। तो thank you दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।